स्वर्गिया राम बिलास पासवान जी के द्वारा बनवाला गया सीपेट कॉलेज हाजीपुर का सीपेट कॉलेज लेकिन अब वहाँ पर परहाई नहीं असलीलता परोसा जाता है नमस्कार मैं विकास सिंग और आप देख रहे हैं देशवानुज जी हाँ छात्र है या छात्रा दोनों ही ठुमके लगाते हुए नजर आते हैं असलील गानाओ पर दरासल पूरा मामला निकल कर आया है देर रात का जहाँ पर फंक्शन रखा गया था कारीकरम रखा गया था और कारीकरम रखा गया था सांस्कृतिक कारीकरम सांस्कृतिक कारीक्रम का नाम सुनकर सीपेट कॉलेज के और से जो मैनेजमेंट है उन्होंने इस कारीक्रम की इजाज़त दे दी बच्चों को लेकिन बच्चे हैं गलती हो जाती है बच्चों ने उस कारीक्रम में देद दनादन एक पर एक असलील गाना बजाने लग गए और गाना भी यह से कि जिसे आप सुनेंगे तो होस्ट ठीकाने आ जाएगा आप पहले गाना सुनिए कि किस तरीके से असलील गानाओं पर बच्चे ठुमके लगा रहे हैं जी हाँ तो सुना आपने कमरिया करे लपा लप लॉलीपॉप लागे लू और ये गाना बज रहा है राम बिलास पास्वान जी के द्वारा जो कॉलेज बनाया गया था स्थीपेट उसमें और उस कॉलेज के जो बच्चे हैं किस तरीके से ऐसे गनाओं पर ठुमके लगा रहे हैं आप देख रहे हैं तस्वीर ना कि किस तरीके से सटों को हवा में उड़ाया जा रहा है कुर्तों को खोल खोल कर हवा में उड़ा रहे हैं और इस दोरान कारी क्रम में जो कुर्सियां लाई गई थी बच्चों को बैठने के लिए उसमें से 50 से भी अधिक कुर्सियां तूट गई उसके बाद आप तस्वीर देखिए कि क्या कुछ निकल कर सामने आ रहा है जैसे ही असलील गाना परोसे जाने लगे वैसे ही सीपेट कॉलेज के जो मैनेजमेंट है उनके हाथ पैर फूलने लग गए क्योंकि इसमें बड़े बड़े मंतरी और बड़े नेता लोग पहुँचे हुए थे कारी क्रम में वैसे में आनन्द में सीपेट कॉलेज प्रसासन के और से इस कारी करम को बंद करा दिया गया और उसके बाद क्या कुछ तस्वीर निकला आप देख रहे हैं कि किस तरीके से तमाम जो टीचर है और कॉलेज के जो अधिकारी है वो मौके पर पहुँचते हैं, कारी करम को बंद कराया जाता है, लेकिन अब बताया जा रहा है कि किस तरीके से असलीलता परोसा गया और परोसा गया होटल मैनेजमेंट कॉलेज शीपेट के नाम से जाना जाता है वहाँपर और वहां के बच्चे को देख रहे हैं आप कि किस तरीके से डांस कर रहे हैं सटों को खोल कर जैकोटों को खोल कर हाथों में लहराया जा रहा है उसे आसमान के और फेका जा रहा है और उसी में कम से कम 50 से अधिक कुरसियां तूट जाती है और ये सब कुछ रात भर चलता रहा और जब सुबह होने वाली थी तब कारी करम को बंद कराया गया सीपेट मैनेजमेंट के और से बताया जा रहा है कि हमारे साथ धोखा हुआ है बच्चे हमें कहे थे कि हम सांस्क्रितिक कारी करेंगे और इजाज़त ले लिए लेकिन उहां पे असलीलता परोसा गया और जब इसकी जानकारी मिली तो कारी करम को बंद करा दिया गया फिलहाल देशवान्यूज में इतना है देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा देशवान्यूज में तब तक के लिए हमें दीजिएगा इजाज़त धन्यवाद